सस्पेंस अब भी बरकरार, लेकिन खबर बड़ी मिल रही कि पर्यवेक्षकों के नाम अब तय हो चुके हैं, कौन कौन से लोग हैं जो पर्यवेक्षक बनाए गए हैं और ये भी कहा जा रहा है कि शनिवार तक सीएम पद की जो तस्वीर है वो भी साफ हो जाएगी।
एक चीज बहुत स्पष्ट करूं साधना, पर्यवेक्षक के नाम आज तय हो जाएंगे, तय तय हुए नहीं है। दूसरी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी में सीएम रेस में काफी लोग लगे हुए हैं और तमाम जो नेता जिनके चेहरे हम दिखा रहे हैं वो इस वक्त दिल्ली में मौजूद है। जाहिर है कि दिल्ली से ही वो चेहरा तय होना है, तो सब अपने अपने तरीके से लगे हुए। आज हमने देखा कि पार्लियामेंट कमेटी की बैठक भी थी, उसके बाद वरिष्ठ नेताओं के बीच में भी कुछ चर्चा हुई है और नरेंद्र सिंह तोमर का नाम एकदम चर्चा में आया बड़ी तेजी से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान तो बने ही हुए हैं रेस में, उसके अलावा बी डी शर्मा है, या फिर हम बात करें ज्योतिरादित्य सिंधिया है, प्रहलाद पटेल है, कैलाश विजयवर्गीय है, ये सब नाम है।
हम्म
लेकिन मानकर चलिएगा कि इन्हीं में से किसी एक नाम पर मोहर लग सकती है। पर्यवेक्षक आज या कल तक तय होंगे, अभी तय नहीं हुए हैं। उसके बाद शनिवार को संभावना है कि जो चेहरा जिसका हम जिक्र कर रहे हैं वो भी साफ हो जाएगा कि आखिर मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा। तो बीजेपी इसमें लगी हुई, चूंकि मध्य प्रदेश की राजनीति, मध्य प्रदेश के नेता वो है जहां से भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ है, गढ़ी गढ़ी जाती जहां से भारतीय जनता पार्टी को सभाव ठाकरे जैसे लोग हुए।
हम्म
तो तमाम वरिष्ठ नेता मध्य प्रदेश में जिनके हम नाम ले रहे हैं वो भी सब वरिष्ठ नेता एक से एक दिग्गज हैं। मेरिट के आधार पर ये तय होना है कि मेरिट के आधार पर ये तय होना है कि आखिर कौन सा चेहरा होगा। लेकिन बड़ी तेजी से चर्चा है, क्या नरेंद्र सिंह तोमर वो चेहरा होंगे या वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह होंगे या बी डी शर्मा कहीं नजर आने वाले हैं। तो ऐसे तमाम सारे नामों को लेकर बड़ी चर्चा तेज है।
हम्म
संभावना ये व्यक्त की जा रही है कि शनिवार को साफ हो जाएगा कि आखिर कौन मध्य प्रदेश का अगला मुख्यमंत्री बनने वाला है। और अब ये भी बड़ी तेजी से खबरें हैं कि डिप्टी सीएम के पद भी दो पद दिखाई दे सकते हैं। लेकिन ये सब चर्चाओं का।
ठीक है मनोज जी, आप हमारे साथ बने रहिएगा। इस वक्त एक और बड़ी खबर अपने दर्शकों को बता दें जो मिल रही है इस वक्त की बड़ी खबर, छठी विधानसभा गठन की अधिसूचना जारी हो चुकी है। कल रायपुर आ सकते हैं बीजेपी के पर्यवेक्षक और कल ही विधायक दल की भी बैठक हो सकती है। तो सीएम के चेहरे पर इस बार बीजेपी चौंका सकती है। बड़ी खबर, क्योंकि छत्तीसगढ़ में अब सीएम की रेस में एक और नाम जुड़ गया और कौन सा वो बड़ा नाम है आपको बता दें, महाराष्ट्र के राज्यपाल रमेश बैस का नाम अब चर्चाओं में है। आपको बता दें पहले से रमन सिंह, विष्णुदेव साय, रेणुका सिंह, अरुण साव के नाम रेस में शामिल, लेकिन इस बीच एक और खबर मिल रही कि महाराष्ट्र के राज्यपाल रमेश बैस को लेकर भी अटकलें तेज है। इस बार आदिवासी या फिर ओबीसी कोटे से मुख्यमंत्री हो सकता है। बुधवार को दिन भर बैठकों का दौर चला, मुलाकातों का दौर चला, लेकिन बैठक से जो मंथन हुआ है इसका अमृत अब तक निकलकर सामने नहीं आया है कि आखिर सीएम छत्तीसगढ़ में कौन होगा। लेकिन बड़ी खबर इस वक्त की मिल रही है कि सीएम फेस पर चर्चाएं तेज और अरुण साव के अलावा एक और जो नाम है इस पर चर्चाएं तेज है, रमेश बैस का नाम निकलकर अब सामने आ रहा है।
और एक और बड़ी खबर दिल्ली से मिल रही है, जे पी नड्डा के आवास पर पहुंच चुकी रेणुका सिंह। बेहद बड़ी खबर, बीजेपी के अध्यक्ष के साथ मुलाकात की है। छत्तीसगढ़ के सरगुजा से सांसद हैं रेणुका सिंह और मोदी सरकार में जनजातीय मामलों की केंद्रीय राज्य मंत्री भी हैं। भरतपुर सोनहत से विधानसभा का चुनाव अब जीता है और ऐसे में जब सांसदी से इन्होंने इस्तीफा भी देखिए दे दिया है, क्योंकि विधायकी का चुनाव जीत चुकी है। अटकलें तेज है क्योंकि छत्तीसगढ़ में सीएम की रेस की अगर बात करें तो महिलाओं में जो चेहरा सबसे आगे फिलहाल नजर आ रहा है वो रेणुका सिंह का है। और चलिए हमारे स्टेट एडिटर आदित्य नामदेव जी हमारे साथ छत्तीसगढ़ से जुड़ रहे हैं, उनका रुख करते हैं। भोपाल से हमारे साथ मनोज सैनी जी लगातार बने हुए, लेकिन सबसे पहले मैं आदित्य जी आपके पास आऊंगी। रेणुका सिंह ने मुलाकात की है, अपडेट दीजिए सर, क्या समझा जाए इस मुलाकात के, आखिर क्या मायने निकाले जाए?
देखिए, अलग अलग फोटोग्राफ्स के अलग अलग मायने निकालने के लिए हम सभी स्वतंत्र हैं। दिल्ली को जो तय करना है वो तय कर चुका है। हम जरूर ये सोच रहे हैं कि कौन बनेगा मुख्यमंत्री, जैसे कौन बनेगा करोड़पति का गेम चल रहा हो वैसे ही, क्योंकि हर आदमी अपने आप को बेहतर बताने की तलाश में है। रेणुका सिंह के घर में कनात तंग चुका है, ऐसा लग रहा है कोई शादी ब्याह चल रहा है। रोज पांच सौ छह सौ आदमी उनके पास आ रहे हैं, शुभकामनाएं दे रहे हैं उनके परिवार वालों को। विष्णुदेव साय के यहाँ भी वही हाल है, बड़ा सा एक सामने हॉल बना दिया गया है समर्थकों के आने के लिए। अरुण साव, उनके यहाँ भी यही है। रमन सिंह जी के यहाँ गाड़ियों का तांता लगा हुआ है। तो देखिए, ये तो कयासों का दौर है। रमेश बैस एक नया नाम, सात बार से रायपुर के सांसद रह चुके हैं, त्रिपुरा के राज्यपाल, झारखंड के राज्यपाल और फिलहाल अब वो महाराष्ट्र के राज्यपाल है। मतलब तीन राज्यों की कमान वो संभाल चुके हैं, संवैधानिक पद वो संभाल चुके हैं, सात बार के सांसद रह चुके हैं, केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं, केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री रह चुके थे रमेश बैस। तो बहुत बड़ा करियर, उनका नाम अचानक सामने आ रहा है क्योंकि कुर्मी समाज के बहुत बड़े नेता वो माने जाते हैं। लेकिन जो मेरे पास जानकारी है वो बहुत साफ है, विष्णुदेव साय, अरुण साव, रेणुका सिंह, ये तीन चेहरों में से कोई एक चेहरा हो सकता है। लेकिन देखिए, अभी अभी भी कयास है, इसलिए कयास है क्योंकि होना वही है जो अमित शाह और नरेंद्र मोदी चाहते हैं।
हम्म
और नरेंद्र मोदी के जीवन में आठ अंक का बहुत महत्वपूर्ण है और कल फिर से आठ तारीख है। मुझे जो नजर आ रहा है बहुत साफ है, कल कम से कम पर्यवेक्षक यहां पर आ जाएंगे। और अभी जो उहापोह की स्थिति है, कौन बनेगा कौन बनेगा, उसका शायद सवालों का जवाब हम पत्रकारों को भी कल तक मिल जाए, तो कल तक का इंतजार करना चाहिए। फिलहाल अभी सभी चेहरे रेस में बराबर बने हुए हैं।
जी बिल्कुल सर, तो कल तक का इंतजार करना होगा। और आप दोनों का ही बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए, तमाम अपडेट्स के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो देखिए तस्वीरें अरुण साव, जब ये तस्वीर आप उस वक्त की देख रहे हैं जब अरुण साव पहुंचे थे, लोकसभा स्पीकर को इन्होंने अपना इस्तीफा सौंपा था, बिलासपुर से सांसद थे, लेकिन अब विधायकी के चुनाव में उतरे, विधायक बन चुके, तो ऐसे में सांसदी से इस्तीफा देते हुए छत्तीसगढ़ के रण में अरुण साव उतर चुके हैं। लेकिन देखने वाली बात होगी कि क्या सीएम की रेस में बने रहते हैं अरुण साव या फिर कोई नया चौंकाने वाला चेहरा हमें छत्तीसगढ़ में देखने को इस बार मिल सकता है। मध्य प्रदेश।